मेरा नाम सुनिल सूर्थी है, फार्मसिस्ट हूँ, मेरा नाम दर्मिश्षा सूर्थी, मैं बाई कॉलिफिकेशन सिविल एंजिनियर हूँ, और आज जो बिजनेस जो टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, अब प्लैटफॉर्म वेर वुमन कैन बी ए एंटर्परिनर, त तर्मिशा आप कुछ बताएंगे उसके बारे में. कि यहां से आप अपने बहुत सारे सपने पूरे कर सकते हैं, और उसके बारे में आज हमारे साथ जो बात करने वाले हैं, उनका नाम है वो सफल, यानि सक्सेस्फुल एंटर्प्रिनर है, सक्सेफुल बिजनस्वोमन है, उनका नाम है सॉनल ठाकोर जी, वो आपको कि कैसे आप ये प्लेटफॉर्म को, एमवे प्लेटफॉर्म को यूज करके आप एंटर्प्रिनर बन सकते हैं और अपने लाइफ में बहुत सारी खुशिया ला सकते हैं, तो बुलाते हैं वही शानदार जानदार कपल को, निलेश एंड सॉनल ठाकोर अन डिजिटल स्क्रि कि मुझे इतना अच्छा रेकोगनेशन मिला राइट और मिले का जब मैंने देखा तब चांसिस मुझे देखा था तो मैं टीकी रही हो आराज में वोस चीज को फिल भी कर रहे हूं राइट दोस्तों वनस अगें पीजी चौथी बार गुट इनी बट ये सेशन बहुत ही वाला है अभी इतनी देर आप यहां तक पीके हो तो बस और 20-25 मिनिट आप ज़रूर ये सेशन को फुरा एटेंड करना ताकि बिलीफ आपका बड़ा बना रहे हैं और आज मेरी बाते शायद कुछ कॉंसेंट्रेटर फॉर्म में होगी क्योंकि हम टाइम से कुछ आगे चल बिजनेस में आई तब मैं गवर्मेंट जॉब कर रही थी और जॉब के साथ-साथ मुझे यह उपर्चुनिटी को दिखाया गया एक्चुली मैं अक्यला जॉब नहीं कर रही थी जोब के साथ में और भी चीज़े कर रही थी जैसे टूशन से जुलरी का बिजनेस से सारी और ड्रेस माटिरियल का बिजनेस है और ब्यूटी बालर का बिजनेस है मतलब यह चीज़े थी कि और चारपा चीज़े में जॉब के साथ तर रही और वो टाइम पे यह उपर्चुनिटी मेरे पास आई यह मना कर सकती थी मैं यह उपर्चुनिटी को डेफिनेटली क्योंक इसको मना करनेगा कि मेरे पास टाइम नहीं है क्योंकि यह सब चीजों के बावजुद भी में एक लेडी थी और अपना गर अपने हस्बंड और अपने बच्चों का भी रिस्पोंसिबिलिटी मेरे उपर था क्योंकि हम सिंगल रहते थे अपने बच्चों के साथ तो पूर का रिस्पोंसिबिलिटी भी मेरे पास था पर मैंने हां क्यों करी दोस्तों मैंने कर क्यों लिया क्योंकि गॉड मास्टर प्लान था जब बगवान आपकी लाइप में कुछ अच्छा करना चाहता है न तो आप उसको मना नहीं कर सकते अगर एक बार आपने मना कर लिया बग बगवान मोका नहीं देता क्योंकि बगवान को मालूम है कि यार तीं तीं बार इंको वो सर पकड़ के ऐसे से भी कराता हूं पर इंकी समझ में नहीं आता है तो और चांस उसको देना चाहिए या नहीं चाहिए राइप सो बेजिकली मेरे कहने का मतलब यह है कि मैं वर्किं कि मेरे पगा से ज्यादा मेरा महीना लंबा चलता है 20-10 तारिक तक हम बहुत खूश रहते थे क्योंकि हमारे पास सेलरी आती गी 11-20 हमको कुछ भी इतना थूड़ा सा कॉम्प्रोमाइस करना पड़ता था सेटिंग से हमारा काम चलता था और 21-30 believe me friends हम यह बोल सकते मैं मेरे लिए बोल सकते हूं कि मैं बेशरम हो जाती मतलग कि किसी से मैं मेरी colleagues वगरे से मैं पैसे उधार लेने लेती थी वो टाइम में क्योंकि मुझे घर चलाना और यह चीज मुझे ही पता थी कि मैं मेरा घर कैसे चलाती हूं और इतनी income से मेरा क्या होता है तो मुझे पता था कि एक opportunity मेरी life में मुझे क्या दे सकती है तो यह opportunity जब मेरे पास आई तो मेरी जो friend थी सिर्फ उसने एक ही चीज बोली थी यहार business है बढ़िया है तो कर ले तेरी life बदल जाए और यह शब्द सुनने के लिए तो मेरे कान हमेशा ही open रहते थे तो right क्योंकि मेरी life कैसे बदल जा हूं कि मेरा निलेश के साथ love marriage है शायद आज आपको देखके जरूर लगता होगा कि definitely यह couple इतना smart है इतना अच्छा दिखता है एक दूसरे के साथ इतना अच्छा उनका connection है तो definitely इनका love marriage भी होगा पर हमारे marriage के बाद एक साल के बाद जब तक यह business हमारी life में है तब तक हमक बीच में जब love था तब था marriage के बाद वो life में से love गायब हो गया था और हमारा दोनों का relationship 36 क्याकड़े की दरह हो गया था 36 क्याकड़ा पता है ना तीन ही तरफ होता है छे इस तरफ होता है तो ऐसा हमारा relationship हो गया था और बीलियमी जब love किया था तब बहुत सारे सपने देखे थे क्योंकि मैं पहले से ही बहुत वड़ी dreamer मुझे पहले से ही राजकुमारी मतलब वो राजकुमारी होती है ना वैस करेगा मुझे ज्विलरी gift करेगा मुझे घर चा-चार गर में रखेगा मुझे घर बुचल गारी में घुमाएगा मुझे फॉरन ट्रिप्स लेके जाएगा शादी के दो महीने भी नहीं हुए और मेरे सामने life की reality आने की शुरूर हो गई फी लाइफ को कैसे life का मतलब बोल आइतने भी challenges आइ, इतने भी ups down side, अइतना भी मुझेे तक्लीप हुए. मैंने कभी dream देखना नहीं छोड़ा, जाये business में थी या business से पहले. मैंने कभी होप नहीं छोड़ा जिंदगी से कि मेरे लाइफ में यही है बगवान में क्या करूँ मेरी खिस्मत में तुझे यही लिखा मैं बगवान को यह चीज बोलती थी पर साथ साथ में यह भी बोलती थी कि एक मोगा तुम मुझे दे दे मैं दिखा दूँगी कि मैं कैसी लाइव जी सकती हूँ हमेशा ही मैंने बगवान से मोका मागा है कभी मैंने उनसे ये नहीं बोला कि हाई राम अभी मैं क्या करूँ मेरी तो पूरी जिंदगी खराब हो गए एकिने और मुझे पता है कि बगवान जो भी सच्चे दिल से बगवान के पास मांगता है बगवान उसको मोका देता बगवान का काम है मोका देना उसके बाद उस मोके को सक्सेस बनाना या तो उस मोके को लाइफ से निकालना वो हमारा काम और मुझे पता था कि मैं बगवान से मांगती थी शायद वो मेरी प्रैंड के मुझे शायद बगवान ने निकलवा दिया कि तू कर ले तेरी लाइप बदल जाएगी और मैंने हाँ बोल दी और हाँ बोलने के बाद कभी पीछे मोड़े ले चैलेंजिस आये थे एक बिजनेस में जरूर आये थे चैलेंजिस के आये मुझे लोगों ने ये बुरा तू नहीं कर सकती क्योंकि मेरी डेपुटेशन ऐसी नहीं थी कि कोई मेरे साथ जूड के प्राओड फील कर कि हाँ मैं उसकी टीम में हूँ ऐसा बोलने के लिए किसी को प्राओड हुए मे थी कि बहुत सारे लोग अंटरेसृमेंट कर देगी तो हमको सबसे पहले यह सुनने को यह तूस नहीं कर सकती उसको मैंने यह लिया मैं ज़रूर ज़रूर कर सकती है क्योंकि अगर दुनियमें कोई इंसान अच्छी चीज़े यूज करने के लिए कोई एंसान अगर अचीक च और इसलिए मैंने उस चीज़ को मोटिवेशन मनाए कि मैं जरूर परूदी यह सबसे पहला था दूसरी एक चीज़ थी लोगों ने मुझे बुला मेरे पस टाइम नहीं था मैं बोल सकती थी टाइम नहीं उसको मैंने रिजन बनाए क्यों रिजन बनाए पता है जब मैं जॉब पे जाती थी मेरा आठाट नौनो घंटे का जॉब रहता और जब मैं जॉब पे जाती थी ना तो मेरा बेटा है ना बहुत छोटा रहता था तो मेरे पल्लू को ऐसे पकल लेता था और बाहर निकल ले से पहले वह बोलता था मुझ तो बोष चीजए मुझे हट करती थी वो टाइब, पर पैसे के लिए मुझे करना था, क्योंकि करना ही पढ़ता था मुझे पैसे चाहिए। तो हमेह मेरे बेटे को बोलती थी बेटा बूहती जल्दी में आप़े, और इसीपम है, अपना थ motivat not to me, कि मेरे पास time नहीं है, क्योंकि मुझे time से free होना है, और ये business की opportunity में मुझे, मैंने इतनी महनत कर, इतना काम किया, मैं business plus three years, मेरे जॉब से मेरे पास choice तो मैं free हो गई, उसके बाद से आध दीन तक मैं मेरे बच्चो के साथ रही हूं, मेरे मेरे बच्चो को quality time लिया है, quality time, time नहीं, right, मेरे बच्चो को जब जरूराच होती है, मैं उसके साथ बैठती हूं, उसको पूछती हूं, आज मेरी बे को जब हमारा time चाहिए, हमने वो quality time लिया, यह opportunity ने मुझे दिया, दूसरी एक चीज थी, वो टाम पर जब मैं बिजनेस जोएं किया था, पैसे लगाने होते हूं, मेरे पास तो पैसे नहीं थे, तो मैं यह बहाना लगा सकती थी, कि मेरे पास पैसे नहीं, मैं कैसे बिजने के पैसे, दोस्तों मैंने वो बहाना नहीं बना, मैंने इसको reason बनाए, कि कुछ पैसे, कुछ ऐसे छोटे पैसे जिसको manage करके मैं यह business start करती हूं, तो मैं लाखो और करोड़ो रुपये कमा सकती हूं, वो पैसे अगर आज मैं manage नहीं कर पाई, तो पुरी life मुझे life of compromise, जो कि मैं नहीं चाहती, तो मैंने वो पैसे manage के, कैसे manage के हैं, मैंने बैंक से loan लिया, और मैं बिजनस को start की, तो दोस्तों, एक चीज़ simple सी है, मुझे यह business में आने के बाद, एक चीज़ simple सी पता चल गई थी, बहाने बनाने वाले कभी पैसे नहीं कमाते और पैसे कमाने वाले बहाने नहीं बनाते, और दूसरी एक चीज़, कि यह business में product को sell करना होता है, मुझे भी जाके sell करना था, अभी मेरा reputation है, मैंने आपको बताया, कोई मेरे ओपर trust नहीं कहता, मैं कैसे product sell कर, फिर भी मैंने किया, क्योंकि मैं खुद product की product पहले, मैं खुद बनी, फिर मैंने व और उन से relate किया, कि सेम जो आज चीज़ा face कर रहे हुए, चीज़े मैं face कर दी दी, पर यह product से मुझे यहाँ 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 फाइला हुए, तो वहाँ पे वो connection से मेरे product जाने लगी, मैंने घर घर जाके थेला लेके, बेचया नहीं है, और यह बेचने का business भी नहीं है, और अगर बेचने का business होता ना दोस्तों, तो यह जो success profile है ना, यह आपके जो applying है, आप में जिसने आपको यह business में यहाँ तक बूलाया है और आपको यह presentation आप लिखाने के लिए उनको बोलना कि मुझे एक बार success profile लिखा है, यह profile में IIT engineers है, Nata के scientist है, City Bank के vice president है, यहाँ पे अप 50-200 की OPD होती है, यहाँ पे ऐसे film stars भी है, यह business में, अगर घर घर जाके बेचने का business होता ना दोस्तों, तो यह लोग business में नहीं आते हैं, और यह success profile में मेरा belief बढ़ाया, कि अगर यह लोग यह platform से business बना सकते हैं, similar platform मेरे पास है, जहाँ पे मैं खड़ी होके, उन से नजरे मिला कि उनके parallel यह business को बना सकती हूँ, तो मैंने यह business को बहुत बढ़ा बनाने का decision है, मेरा विश्वास बढ़ गया, और यह इसा नहीं है कि इतने पड़े लिखे लोग ही है, यहाँ पे middle class लोग भी है, lower middle class लोग भी है, cycle, tire puncher करने वाले लोग भी है, और football सीने वाले मैंने अपने आपको डूंडा, कि यहाँ और यहाँ, वीश्वास मुझे यह business में टीका है रहता, और क्या challenges आती है, मेरे बच्चे छोटे हैं, मेरे भी छोटे थे, और मेरे बच्चे छोटे थे, इसलिए मैंने बिजनेस को किया, क्यूंकि बड़े होके मेरे बच्चे आपके पास भी करोरपती बनने का मोगा आया था, आपने नहीं किया, तो आज हम compromise of life जी रहे, मैं नहीं सुनना चाहती दी, मैं बहुत ही respectful life को जीना चाहती थी, मैं मेरे बच्चों से respect चाहती थी, और यह चीजे होने की वज़े से यह सब चीजों ने मुझे यह business तरने का strong decision बनाने के लिए मजबूर किया, नहीं कि मुझे ऐसा था कि यह सब चीजे है तो मैं नहीं करूँ, बहुत आसान है दोस्तों, नहीं बोलना, नहीं करना, आराम से गर में बैच जाना, बहुत ही आसान है, क्योंकि उसके लिए कोई महनत नहीं करने है, और मैं चाहती थी, कि I I am become a role model of my family, मेरे family के लिए मैं role model बनू नहीं कि Katrina कैप कोई भी x y z, right, so, यह business मैंने मेरे बच्चों के लिए, और आज में बताया है वैसे मेरे बच्चे आज बूलते है, पापा के साथ मेरा बेटा जीनने जाता है, दूनों बाप दी बेटे साथ में जाते है, मेरे बच्च को पता है कि हमारे मुची डेडी ने हमारे लिए क्या डिसिजन लिया क्यों कि तकलीफ है तो आएगी दोस्तो में बच्टों कौन से कौनसा बि utilनसे है कोनसा जोब ऐसा है कोनसा प्रोफाल इसा है, जहांा पे तक लीफ यहांने रहे पनूंझे बताए, यह जोब रहे का ली रिजल्ट क्या है, हम क्या कौन सी जगह पे वो तकलीफों को जेल रहे हैं, वो भी बहुत इंपोर्ट है, अगर एक मजदूर ऐसा बोलता है, कि मुझे बोरिया उठाते उठाते तकलीफ पर यह काम मैं छोड़ना नहीं चाहता, क्योंकि मुझे बोरिया उठाने में बहुत और दोस्तों पे एक चीज सची मैं बता हूँ, जब मुझे यह स्टेज से कभी अपने आप से बात करनी होती है, कि में बिजनेस में लोगों को मैसेज क्यू दू? तो मुझे चीजे याद करनी पड़ती है, कि वहया मैंने क्या किया था यह बिजनस को बीड करने के लिए, क हम लोग रात को प्लाण डीखा के बारह्ग भजे, एक बजे, दोबजे घर पे आते थे, वो टाइम पर फिजिकल टान होते तो हम दोगजे घर पे आते थे, दोगजे जब घर होते थे, तब हुँआ धोटा सा बढ़ किचन का गर था, वो गर में एक जाली में सिर्श लगा ताके बीच में, बीच की जगा पे मेरे दोनों बच्चे भूखे, प्यासे, रात को सोय हुए होते थे, उन्होंने कुछ भी खाया नहीं हुआ होता है, और सोते हुए, सोते बाताला भी नहीं लगाते थे, वो ऐसे ही स्टॉपर लगा के सोते, और वो टाइम पे जब हम गर मे एंटर होते थे, उसको भी मैंने कभी तकलिफ नहीं समझा, बेटे और बेटी के सर पे हाथ रखे, उस दिन हमने, हस्बन वाइफ ने डिसाइड किया, कि बच्चों, आपके फ्यूचर के लिए हम करे, थोड़े दिन, बस थोड़े दिन तकलिफ आप सहन कर, उसके बात, ला यह सब चीजों से हमारा बिजनेस के प्रती विश्वास तोंग होता जाए, और असोशेशन, ऐसे लोगों से हम मिलें, जो लोग हमको हमेशा एंकरेश करते हैं, यू कैन डू इट, आज भी देखो, सुनि बाया, दर्मिस्टा बेन बोले कि, जब प्लान शुरू होने से पह और हमेशा इक अब्शा कबभी भी, कबभी भी मैने मेरे ड्रीम को नहीं छोडा था, यू कि ड्रीम के लिए मैने बहुत पहीं लिए थी, तो वो ड्रीम तो मैं छोडने वाली नहीं थी, वा आके रहने भी मैं, जब तक मैं क्रान् सपन्साइन मुझे एक बताई दी जानवर और इंसान में एक ही फरत है इंसान सपने देख सकता तो मुझे एक चीज़ पता थी, मैं इंसान हूँ, बगवान ने मुझे इंसान का जनम दिया है, और मैं इंसान हूँ, तो मैं नाइंसाफी नहीं कर सकती, कि मैं ड्रीम देखना छोड़, यह अपने वूमन, लेडीज, लेडीज का पावर क्या है, वो मैं बता हूँ, एक है, जिसको आप बिजनेस में लाते हो, अगर वो कपल में लेडी एक्साइटेड है, लेडी बहुत ही फाइड़ एक्साइटेड है, डिसीजन लिया है कि कुछ भी हो जाए में बिजनेस को बील करूगी, और उसके हस्बन शाइद अभी भी सोच रहे है कि करू या नहीं में लेडी बिजनेस का वीजन, आप क्या मालते हो, चांसी क्या है? आप कर दो लेडंधे, क्यों कि लेडी में वो शक्ति है, कि वो किसी को भी अपने हस्बन को खीच के लेकर आ सकती है बिजनेस यह जाए अर्ज रहें पर सकती है, रहाए मैं चाहिए हम सुनते हैना कि एक सुकस्ज़ परसंड के पीछे इसी लेडी का हाथ है, थो लेडी कि और ऐसे ही नहीं हमारे प्रदान मंत्री से लेके एमवे इंडिया का वीजन भी वो ही है वुमन एंपावर्मेंट, वुमन अंट्रोप्रेनियर, आप समझ ये पूरा देश जहां पर एक स्त्री के उपर, एक भुमन के उपर नज़र टीका है बेटा है कि हमारे देश की स्त्री कुछ करेंगी, हमारे देश की वो महीला कुछ करके निखाएगी, हमारे देश की वो महीला है, जो हमारे देश को आगे लेके जाएगी, अपने आपको क्यों अभी तक सीमेट के रखे हैं कि में इस नहीं होगा उसके लिए मैं आगे एक दो मिनिट और बात करूंगी दोस्तों पर मेरा टाइम तो ऐसे ही धार-धार-दार निकल के जा रहा है पर आपसे बात करके बहुत ही मजाया दोस्तों एक चीज़ है आप आपकी लड़ाई है ना खुद से लड़िए लेडी से मैं आज के पूरे सेशन में एक की मैसेज देना चाहते हूं लेडी आपकी लड़ाई आप खुद लड़िए पौंसी लड़ाई आप किसी से बहार लड़ने बहार आपको लड़ने जाना ही लग मैं बीजनेस दिखाती ऊच्छा पुछा ज हो लोग में जहां बोलेंगे अंदर्वाली सोनल बोलाएं कि लोग बोलेंगे प्रोडक्त। मुझे अपने आपसे लड़ाई लड़नी है कि नहीं किसी को प्रोड़ाइगी, नहीं लगेंगे, क्योंकि ये सब प्रोड़क्त वैल्यू फ़र मैंन हैं. अपनी लड़ाई खुद के साथ की लड़ाई आप जब लड़ना और उस पर जीतना सीख जाएंगे ना दुनिया की कोई ताकाथ डुनिया की कोई स्त्रीकों अपने मंजिल तक पहुचने से नहीं रोग सकती बिलिव में दोस्तों हम हार कब जाते पता है फुद से ही हार की ब जिसको मैं तो तुछ गोलते हूं वो चैलेंज के सामने हम घुटने टेक देते हैं अरे यह हुगा मैं जॉइंटा मेरे तुम मेरे बच्चे चूटे में पस्ताई नहीं है अरे यार लोगों से मैं सुनती हुना तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यार यार ये लेडी क्या बात कर रही है तो अपने आपको वो एक लिमिटेशन में डाल देए नहीं है यार बॉन तुम हम लोग जितने के लिए पैटा और दोस्तों एक चीज में बता हूं आज है ना मैंने कोशिश करिए निले से भी सर्प्राइज है मैंने कोशिश करी है ज्यादा लिखने का मुझे श आपको अच्छी लगे तो उसको सराहना नहीं अच्छी लगे तो भी बैर कर देना मेरे साथ मतलब वो टाइम आप मुझे सहन कर लेना ऐसा बोल सकती हूं मैं राइट सुनना बहुत ही कैरफुल उसको सुनना पर इश्वर चाहे कोई भी रूप में हो आप आपका बहुत ब नारायनी बना के इस सुन्दर जहां में बिंजा ये तो मैं ही थी जिसने अपने आपको बना दिया नारी नारायनी में से मैं किसी की बेटी, किसी की पत्नी, किसी की माँ बन दे ये तो मैं ही थी, जिसने अपने ही हाथ पेर और मुँँ पे बेडिया लगा दी और खुद को ही, कुद के ही बनाए रिस्तों में, ऐसे उलज गई ये तो मैं ही थी, जो बुल गई नारायनी तु तो इश विश्व की रचेता हैं ये तो मैं ही थी जिसने नारायनी में से नर और नारी को अलग कर दिया ये नारायनी वो तु ही है जिसकी कोक से गांधी जी बगत जी सुखदे और राजगुरु जन्मे आज खुद की ही आजादी की लड़त लड़ने से डर गई तु ते इश वर आज खुद से ही खुद की पहचान कराने का मोका देने के लिए आपका बहुत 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 शुक लिया मैं लक्ष्मी हूँ और मेरे घर लक्ष्मी को लाना मेरी जिम्मेदारी है शरश्वती बनकर शब्दों में शक्ती भर किसी को आश देना मेरी जिम्मेदारी है काली का रणचंडी आराशुरी बनकर मेरे और मेरे परिवार के सपनों के लिए लड़ना मेरी जिम्मेदारी है मेरे अंदर आस है, सास है, त्यार का आवास है, क्यूं मैं रुकूं, क्यूं मैं डरूं, क्यूं मैं थमूं, क्यूं मैं किसी की आड में छुपूं, क्यूं मैं हार मालूं, मैं देश चलाना भी जानती हूँ, प्लेन उडाना भी जानती हूँ, चांद को छुना भी जानती हूँ, और इस सब के साथ घर चलाना भी जानती हूँ और आज के बाद किसी से कम मत समझना मुझे समय आने पर परिवार की ढल बनना भी जानती हूँ, आज से ये मैं नहीं बुलूंगी नारायनी हूँ, नारायनी हूँ, नारायनी हूँ, आज से ये मैं नहीं बुलूंगी और आज से खुद से ही खुद को दूंगी आशीरवाद में, सौ भाग्यवती बवबा, सौ भाग्यवती बवबा, से लप्ति화fle опас, समार्थो बवबा, समार्थो बव विजयी बवबा, विजयी बवबा, विजयी बवबा, से लिए बवबा, ? Thank you so much. And back to that. Thank you. सब्सक्राइब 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 बहुत सही बताया नाराणी है तू विश्व की रचैता है तू मैं लक्ष्मी हूँ मेरे घर में लक्ष्मी लाना मेरी जिम्मेदारी है क्या बड़ी बात बोल दी आपने बहुत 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 बहुतरीन बात बोल दी आपके լोलने के बाद मेरे पास कोई शब्द नहीं बस्ते क्योंकि आज आपने जो नारित्व को एक सम्मानिय पोजिशन पर ला दिया है जो है ही पर वो बात की रियलाइजेशन आपने बहुत अच्छी तरह से करवाए और मैं विहान से बोलूँगा कि इन्होंने जो आज जो पोएम बताई है ना उसका एक अलग से वीडियो बनाया जाए और वो हर नारी को भेजा जाए जो इस बिजनेस में आपके साथ अपनी लड़ाई लडने के लिए आएगी क्योंकि ये आपकी लड़ाई है पर आपके अंदर की लड़ाई है जैसे सोनल जी ले लिए तो नहीं कर सकती और दूसरी बोल रही ते मैं करके दिखाऊंगी यही तो मौका है तो यह बहुत सारी बाते आपने बताई और एक वीडियो भी दिखाना चाहते हैं पर अभी मेरे को लगता है तोड़ा टाइम हो गया है पर हम लोग एक काम जरूर कर सकते हैं लेके हम जीवन में बहुत सारे लोगों का आशिरवाद लेते हैं और हम मानते हैं कि इनका अगर आशिरवाद ले लिया ना तो ब्लैसिंग्स मिर जाएगा ऐसा हम मानते हैं तो वो आशिरवाद लेने से पहले हम सोनल जी और निलेज जी के लिए एक बार वापिस से क्लैप करेंगे बहुत ही बहतरीन बात किया है आज आपने और दूसरी बात हम लोग अपनी बात को जरूर से दौराएं और जैसे उन्होंने बताई है अपनी लड़ाई है तो विहां सब सिल्वरन अप लीडर के आडियो को और फिर हम लोग आशिरवात देंगे और ये पांचे लाइन आपके जीवन के वो अमुल्य साल बचा देंगे जहां से आप सफल होने से बन्चीत रह जाएंगे तो हमारे साथ दौराएं मैं जोड़दार हूँ मैं कर सकता हूँ आज मेरा दिन है इश्वर मेरे साथ है शमत हो रहा है चमत्कार करता कम नहीं है मिटिंग जोट कोड़ी हम लोग है न एक काम करेंगे अपने आपको आशिरवात देंगे क्यूव कि हम लोग आशिरवात लेने के लिए बहुत जगत पहुँठ जाते हैं और हम सोकतैं कि अभी सियार, घखावर। हम गाड़ी लेते हैं, तो कौन सी लेते हैं? SUV, तो हम आश्रिवाद कौन से लेंगे? SUV, तो बिल्कुल हाथ को अपने सर पे रखे, अपने आपको आश्रिवाद दीजे, शक्तिमान भवा अरजावान भवा विजए भवा शॉनल जी और निले जी आपने आज ये तो बता दिया के अपनी लड़ाई खुद लड़नी है और हम लोग सब रेडी हैं, आप लोग रेडी हैं क्या, और हम लोग bitches of the world जाने वाले हैं, A7 team है, हम सब का dream है, हम समारी बहुत सारी team को लेके जाने वाले हैं, तो इसी के साथ मिलते हैं अगले अपते, एक नई सुबर के साथ, एक नई एनर्जी के साथ, बहुत ही रिजाज कर दिया है, आज आपने सब मिलके, हम लोग सोनल जी के लिए टैंक करें, निले जी के लिए टैंक करें, और मिलते अगले अपते, टैंक यू.